सब्सक्राइब करें हमारा ओफिशिल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबा कर पाएं सभी नोटिफिकेशन सकती है तेज हवाएं चल सकती है आप बदा दे पीछे पिछले सब्ता पांच राज्यों में धूल बरी आंदी और तेज बारिश हुई थी जिसके कारण 124 लोगों की मौत हो गई थी और 300 से ज़्यादा लोग खायल हुए थे उदर हरियाना में मौसम के बदलते मिजास को देखते हुए सिक्षामंती राम बिलाज शर्मा ने अगले दो दिन तक सभी निजी और सरकारी स्कूनों को बंद रखने के निर्देश दिये हैं तो तेरा राज्यों में आंधी बारिश की आशंका जाहिर की गई है आपको बता दें कि तेरा राज्यों और दो किंद शाशित प्रदेश हैं जिनमें तूफान के चलते भारी बारिश तेज हवाएं चलने की आशंका जाहिर की गई है तो देश के कई राज्जों में पहले ही तबाई मचाने वाले तूफान को देखते वे हर्याना सरकार ने अलर्ड जारी किया है हर्याना और पंजाब सुमें देश के तेरा राज्जों में आंधी तूफान का घ्रह मंतरल ने अलर्ड जारी किया है हर्याना सरकार ने बड़ा कदम उठाते वे प्रदेश के सभी सरकारी और प्राइवेट स्कूलों को साथ और आठमाई को बंद रखने का आदेश दिया है तो देश शकाई राज्यों में तुफान की आचंका के मतने नजर हर्याना में इसको लेकर विशेश सतरकता बरती जा रही है अगले दो दिन तक सभी नीजी और सरकारी स्कूलों को बंद रखने के निरदेश दिये है प्रदेश वास्यों से भी अपील की गई है कि वो इस तेज तूफान और बरसात के पूरवान उमान से भाई भीत ना हो बलकि साबधानिया बरते तो हर्याना में मौसम के वजलते मिजास को देखते हुए सिक्षमती रामबिलाश शर्मा ने दो दिन तक सभी नीजी और सरकारी स्कूलों को बंद रखने के निरदेश दिये हैं हर्याना सरकार की और से ये बड़ा कदम उठाया गया है रामबिलाश शर्मा ने मौसम विभाग की तेज तूफान और बरसात की चेतावनी को ध्यान में रखते हुए ये घोशना की है कि सभी सरकारी और निजी स्कूल प्रदेश में साथ और आठ मई को बंद रहेंगे प्रदेश वासियों से भी अपील की गई है कि वो इसी भी तरह के पूर्वा नुमान से भाइभीत नहों बल्कि विभाग की और से जारी साथधानी को बढ़तें बच्चों और बुदर्गों को अविशेश ध्यान रखें आपको बता दें कि यूपी और राजस्तान में आए आंधी और तूफान के जैसे भारी तबाही मची थी तो जिस तरीके से प्रदेश में तूफान को लेकर आशंकाएं जाहिर की जा रही है पुर्वानुमान लगाए जा रहे है फतेहाबाद में आपको बता दें कि जिला प्रसाचन ने आम लोगों से हैतियात बरतने के अपील किये जिला राजस और आपदा प्रबंदर विवाक की और से नागरिकों से अपील करते हुए कहा गया है कि वो भबराएं नहीं बलकि हैतियातन कुछ साबधानी जरूर बरते हैं पेड़ों के पास ना सोएं सोने से पहले चूलों और भटी में आपको बुझा दें इसके अलाबा आपास सिती के समय किसी भी तरह की वहत के लिए सभी अमर्जनसी सेवाओं को अलर्ट मोर्ड पर रखा गया है अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया हो तो कृपिया लाइक शेर और कमेंट जरूर करें